पूछते हैं इस काम में कितनी सैलरी मिलती है, कितना क्या है।
कोई मुश्किल नहीं है। इधर में नौतन आदमी आएगा तो जदीद आदमी आएगा वो सैलरी मिल जाएगा, अच्छा से सैलरी मिल जाएगा, अच्छा से सैलरी मिल जाएगा।
अच्छा,
1500 1600 खाना पीना सबको वो कंपनी से देगा तो 1500-1600 सैलरी मिल जाएगा,
1500-1600 मिल जाता है।
हेलो दोस्तों, मेरा
मिल जाता।
आप बांग्लादेश से हो?
नाम है इमरान, मैं हूं इस टाइम Saudi Arabia में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे सऊदी अरब में शॉपिंग मॉल में कितनी सैलरी होती है और शॉपिंग मॉल सऊदी अरब में किस तरह के होते हैं। तो बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में एंड तक, वीडियो को फुल वॉच करिएगा तभी आपके समझ में आएगा। तो दोस्तों उससे पहले आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना जो लोग सऊदी अरब हेल्पर की जॉब में आना चाहते हैं और उन्हें पता नहीं है सऊदी अरब में हेल्पर के काम में कितनी सैलरी है। तो फटाफट चलते हैं और आपको दिखाते हैं शॉपिंग मॉल सऊदी अरब में कैसे होते हैं और कितनी सैलरी।
तो दोस्तों फाइनली हम दोस्तों पहुंच चुके हैं। तो अभी अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। तो बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में एंड तक। देख सकते हैं ये है हज्जाज मॉल। तो अभी हम इसके अंदर चल रहे हैं और पता करेंगे इसके अंदर सैलरी कितनी मिलती है। आपको फुल डिटेल दोस्तों देंगे। तो अभी अंदर चलते हैं और आपसे मिलते हैं अंदर।
इसमें का एक चाहिए था वही नहीं।
ये बंधु भाई काम कर रहे हैं। कहाँ से बंधु भाई? बांग्लादेश।
हाँ
कितना सैलरी मिलता है इस काम में?
इधर में 1800,
1800। नए बंदे को कितना सैलरी मिलता है?
इधर में नया बंदा नहीं मिलता है, इधर में आदमी नहीं मिलता है।
हाँ नहीं, मतलब अगर ऐसे ही कोई काम में अगर आए नया बंदा कितनी सैलरी मिल जाती है?
इधर में ये 1500 1600
हाँ, 1500 है। कितना साल हो गया इधर काम करते हुए?
ये 2 साल का।
अच्छा, मेरा यूट्यूब चैनल है तो इसलिए।
तुम्हारा यूट्यूब चैनल है।
हाँ, मतलब लोग पूछते हैं इस काम में कितनी सैलरी मिलती है, कितना क्या है।
कोई मुश्किल नहीं है। इधर में नौतन आदमी आएगा तो जदीद आदमी आएगा वो सैलरी मिल जाएगा, अच्छा से सैलरी मिल जाएगा, अच्छा से सैलरी मिल जाएगा।
अच्छा,
1500 1600 खाना पीना सबको वो कंपनी से देगा तो 1500-1600 सैलरी मिल जाएगा, मिल जाता है।
1500-1600 मिल जाता है। आप बांग्लादेश से हो?
बांग्ला चिटागांग, हाँ चिटागांग मालूम,
मेरा दोस्त रहता है चिटागांव में। हाँ मालूम चिटागांव? हाँ, मेरा सदीक उधर रहता है।
हाँ मुश्किल नहीं है, ठीक है चलो।
तो पुराने बंदे को 1800 2000 ऐसे मिलती हैं, नए बंदे को 1500।
ऐसे मिलता है।
दोस्तों इस काम में देख सकते हैं 1500 रियाल मिलती है। खा imrangulfvlog तुम्हारा आएगा।
कौन सी यूट्यूब चैनल तुम्हारा?
तो दोस्तों हमने देखा आप लोगों ने, ये देखो ऐसे काम होता है, इस तरह के ये लोग काम करते हैं। ये देखो ये लोग बंधु भाई काम कर रहे हैं। तो हमने पूछा नए बंदे को 1500 रियाल सैलरी मिलती है और पुराने बंदे को 1800 रियाल मिलते हैं। ड्यूटी टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा रहती है, 12 घंटे ड्यूटी रहती है दोस्तों। और इस तरह का जो है मॉल रहता है, आप लोग देख सकते हैं।
बहुत बड़ा मॉल है, बहुत ये माल लगाना पड़ता है, कस्टमर आता है तो उसको सामान निकाल के देना भी पड़ता है। यही सब काम रहता है हेल्पर के काम में। क्लीनिंग का काम में भी लगा सकते हैं आपको। जैसे ये मॉल है, कपड़े वगैरह हर चीज़ आपको मिल जाएगी। इतने बड़े बड़े मॉल होते हैं यहाँ पर, देख सकते हैं दोस्तों, हर सामान दोस्तों मिल जाएगा यहाँ पर। काफ़ी बड़ा है। इसमें दोस्तों बहुत लोग काम करते हैं। पुराने बंदे को दोस्तों सैलरी 2000 मिलती है, 1800 से 2000। जो रिटर्न बंदे हैं जिन्हें अरबी वगैरह मालूम है, नए बंदे हैं उन्हें 1200 प्लस 200 खाने के 1400 रियाल मिलते हैं। बस इसमें ड्यूटी टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा रहती है, 12 घंटे ड्यूटी रहती है। और खाना वगैरह दोस्तों इनमें नहीं मिलता है। 1200 प्लस 200 1400 रियाल मिलेगा, रूम मिलेगा। 2 साल के बाद में आने जाने का टिकट वगैरह मिलता है। तो इस तरह का देख सकते हैं होता है ये, इस तरह के होते हैं मॉल, देख सकते हैं। प्लास्टिक का आइटम वगैरह बिक रहे हैं। ये ग्रीन कपड़े पहने ये लोग काम करने वाले हैं। इस तरह के देखो जो लोग वर्कर लोग हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोग होते हैं। बंधु भाई स्नोफा होएगा साबुन?
स्नोफार।
हाँ स्नोफा, स्नोफा।
मोताहिर।
हाँ देखो
ये।
तो दोस्तों देख सकते हैं एक यमन का आदमी काम करता है यहाँ पर, ये भाई काम कर रहा है। इस साइड में हेड एंड शोल्डर वगैरह भी हैं।
सदीक है ना शुगल कम राती बीजी
2000 1800
2000 1800 बोले 2000 भी होती है, 1500 भी होती है, लेकिन दोस्तों इतनी सैलरी नहीं मिलती हेल्पर पे। मुझे पुराना आदमी है ना, तो इसीलिए नए आदमी को सैलरी जो है 1200 और 200 खाने के 1400 रियाल दोस्तों हेल्पर के काम में मिलेगी नए नए आदमी को। और पुराना बंदा जब हो जाएगा तो 1800 से लेकर 2000 रियाल तक दोस्तों सैलरी वगैरह मिलती है। तो इस तरह के जो है शॉपिंग मॉल वगैरह होते हैं, देख सकते हैं। ये देखो ये माल लगाया गया है अभी, देख सकते हैं दोस्तों। इस तरह के शॉपिंग मॉल वगैरह होते हैं सऊदी में। इन कामों में दोस्तों क्या है, मेहनत वगैरह ज़्यादा नहीं पड़ती है, एसी में काम करना पड़ता है। जैसे ये लोग देखो लो दोस्तों काम कर रहे हैं, ये देखो माल लगा रहे हैं, यही सब काम रहता है दोस्तों इसमें। लेकिन ड्यूटी टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा रहती है, 12 घंटे ड्यूटी रहती है दोस्तों। तो देख सकते हैं इस तरह के मॉल वगैरह होते हैं, शॉपिंग मॉल। यहाँ पे आपको हर सामान दोस्तों मिल जाएगा, काफ़ी बड़ा है। एक किचन वाला है, देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं इस तरह का शॉपिंग मॉल वगैरह होते हैं सऊदी में, देख सकते हैं। सामान वगैरह आता है, इन्हें बस लगाना पड़ता है। क्लीनिंग का काम में भी आपको लगा सकते हैं, हेल्पर के काम में। हेल्पर के काम में सब कुछ करना पड़ सकता है आपको। लोडिंग का जो माल आता है गोदाम में वो भी लगाना पड़ता है। देख सकते हैं इधर फेरी वगैरह है, ये गोदाम है। अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों आप लोगों को दिखाया अंदर का भी कितनी सैलरी मिलती है, कितना क्या है, आपसे बात भी करवाई। जो वर्कर काम करते हैं बांग्लादेश के, बांग्लादेश, इंडिया के और यमन के बहुत लोग काम करते हैं इस मॉल में। पुराने बंदे को दोस्तों जो है 12 घंटे के मतलब 1800 से लेके 2000 रियाल तक बेसिक सैलरी मिलती है। और ओवर टाइम वगैरह भी दोस्तों कभी कभी होता है। अगर फ्राइडे को छुट्टी नहीं करेंगे तो फ्राइडे काम करेंगे तो उसका पैसा मिलेगा। जैसे आज फ्राइडे है, ये लोग काम कर रहे हैं, उसका 100 रियाल इन्हें अलग से मिलेगा। खाना वगैरह दोस्तों नहीं मिलता है इन कामों में।
तो इस तरह के एरिए में ज़्यादातर ये मॉल वगैरह होते हैं, देख सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह के मॉल रहते हैं। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। पहली मर्तबा हमारे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में, जो लोग सऊदी अरब आना चाहते हैं हेल्पर के काम में, शॉपिंग मॉल में, उन्हें पता नहीं है कितनी सैलरी मिलती है दोस्तों, उनको भी पता चल जाएगा। तो ये वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं, मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।